नमस्कार दोस्तों, आप सबका हार्दिक स्वागत है हमारे और आपके यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक व शेयर जरूर कर देना और साथ में कमेंट करके जरूर बतावें। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।
तो नमस्कार दोस्तों, आप सबके लिए हाजिर है एक और धाकड़ नया वीडियो जो हम आज जानेंगे जो granite का पत्थर होता है इतना चमकता कैसे है दोस्तों। तो फिर देखिए वीडियो को कंटिन्यू कीजिए, पूरी जानकारी आपको zero to zero hundred to hundred बताऊंगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक व शेयर ज़रूर कर देवे और साथ में कमेंट करके आपकी राय ज़रूर देवे। दोस्तों ये है granite का स्लैब जो यहाँ पर देख रहे हैं, शाइनिंग oil लगा रहे हैं। जहाँ पर आपको शाइनिंग oil लगा रहा है उस तरफ आपको अच्छा दिख रहा है और उस तरफ थोड़ा डल दिख रहा है। मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा और कैसे करते हैं, क्या करते हैं, कैसे होता है ये सब, कैसे चमकता है, इसकी आपको पूरी जानकारी दूंगा। तो फिर वीडियो को मिस न कर देना और देखना ज़रूर दोस्तों। देखिए पूरे स्लैब को भाई अपना oil मार रहा है। मैं एक और स्लैब को, स्लैब के ऊपर oil मारते हुए उसका भी आपको वीडियो दिखाऊंगा। तो फिर देखिए आपको पूरी जानकारी प्राप्त होगी दोस्तों। अभी देखो ये स्लैब उसको पॉलिश मारने के बाद इसके ऊपर oil लगाया गया है दोस्तों। देखिए इसके ऊपर oil लगाने से क्या हो गया है, उसके ऊपर oil चढ़ गया है और ये ये अपना पूरा दिखने, अपना मुंह भी इसके अंदर दिख जाएगा। देखिए आप देख सकते हैं दोस्तों, देख सकते हैं आराम से आपको पूरी लाइव वीडियो फैक्ट्री के अंदर की वीडियो दिखा रहा हूँ। देखिए आपको पूरी जानकारी प्राप्त होगी। आज मैं आपको थोड़ा लीड वीडियो क्यों नहीं बड़ा हो जावे, परंतु जानकारी पूरी होगी। देखिए ये स्लैब भी रेडी हो गया है। इस स्लैब के ऊपर भी देखो पहले oil शाइनिंग oil इसके ऊपर मारेगा। शाइनिंग oil मारते समय आप देख सकते हैं, ध्यान रख सकते हैं। आपको देखिए जहाँ पर शाइनिंग oil मार रहे हैं वहाँ पर कैसा दिख रहा है और जहाँ पर नहीं मारा हुआ है वहाँ पर कैसा दिख रहा है। देखिए आपको आपके सामने आपको वीडियो में दिख जाएगा भाई किस तरह की होती है। देखिए आप ये स्लैब इस साइड में स्लैब आपको शाइनिंग लगा हुआ है और उस साइड में नहीं लगा हुआ है। तो देखिए दोस्तों पूरे स्लैब को पहले शाइनिंग लगाया जाएगा। आराम से देखिए, वीडियो मिस ना कीजिए। देखिए आप देख सकते हो अभी इसको पूरे स्लैब को शाइनिंग लगाया जाएगा। ये शाइनर देखो, देखिए अपने जो किचन में भी आप लगा सकते हो। किचन में जो आप पत्थर लगा हुआ है उसको ऊपर आप साफ करना चाहते हो तो ये शाइनिंग यूज होता है दोस्तों। ये आपको मार्केट में एक सौ अस्सी दो सौ के आसपास का शाइनिंग मिल जाएगा। देख सकते हैं आप शाइनिंग इस इस तरह का डब्बा रहेगा। उसके अंदर भी बहुत क्वालिटी है, सस्ते वाला भी है, महंगे वाला भी है, पाँच सौ वाला भी डब्बा आता है, हज़ार वाला भी आता है। गिल्टर का डब्बा पाँच सौ के आसपास का मिल जाता है दोस्तों। देखिए तो यहाँ पर एक फैक्ट्री के अंदर जो यूज करते हैं वो सस्ते वाला होता है, उसकी एक सौ तीस रुपया पर डब्बे की कॉस्टिंग रहती है दोस्तों। आपको ओपन ओपन ही बता रहा हूँ दोस्तों, होलसेल की रेट है, होलसेल प्राइस। इसको देखिए oil लगाने के बाद इसको इस बार नाप रहा है भाई, थर्टी फोर आ गया तो इसके अंदर थर्टी फोर उसकी हाइट हो गई। और भी लेंथ में भी आपको नाप रहा है स्लैब, लेंथ में आपको दिखा दूँ।
देखिए लेंथ में आपको यहाँ पर 113 हो गया है, 113 तो 112 में लिखा जाएगा क्योंकि ट्रिमिंग होने टाइम में। इसके बाद देखिए आप यहाँ पर इसके ऊपर जो जो भूसा होता है ना, जो कचरा, मिट्टी का पाउडर का, लकड़े का पाउडर और मिट्टी मिलाकर ये इसके स्लैब के ऊपर ऑयल लगाने के बाद पूरे स्लैब के ऊपर लगाया जाएगा। देख सकते हैं आप आराम से। फिर बाद में हाथों से उसके ऊपर रगड़ा जाएगा। रगड़ने से क्या होता है, इसकी जो शाइनिंग होती है ना अंदर अंदर की, वो शाइनिंग एक एकदम कांच की तरह चमकने लगता है दोस्तों। देखिए आप वीडियो में देखिए आप इसके ऊपर क्या होता है, ऑयल पूरा खुल जाता है। ऑयल खुलने के बाद क्या होता है, जो आप देखते हैं ना तो इसके ऊपर अट्रैक्ट आता है और ऑयल पूरा क्लीन होता हो जाता है। जब तक ऑयल रहेगा स्लैब के ऊपर तो ऑयल क्या होता है, उसको डल बना देता है, थोड़ा थोड़ी देर के लिए चमकता है, फिर बाद में डल हो जाता है। वो का वो अगर ये कचरा, ये अपना मिट्टी का वो डाल के उसको साफ करते हैं तो साफ करने के बाद आप देख सकते हैं उसके अंदर से ऑयल पूरा हट जाएगा और एकदम नंबर वन शाइनिंग आएगी दोस्तों। ये पूरा करने के बाद आपको मैं पूरा लास्ट वाला स्लैब दिखाऊंगा, जो आपके ऊपर उसके ऊपर कांच डाडी, अपनी डाडी होती है ना, वो भी आप बना सकते हैं इस स्लैब के ऊपर। देखिए इस कचरा पूरा हटा रहे हैं, उसको साफ करने के बाद देख सकते हैं आप पूरा कचरा लेने ले रहे हैं। ये होता है कचरा किसका बनता है, ये आप मिट्टी और अपने लकड़े का होता है। जो लकड़े जो कटिंग होते हैं ना लकड़े, उसके ऊपर जो मिक्सिंग रहता है, बाद में पाउडर आता है, वो पाउडर होता है दोस्तों। देखिए पूरा स्लैब अभी सा साफ हो गया है। इस स्लैब के अंदर आप देख सकते हैं जो हाथ में पकड़ा हुआ अपना है ना, वो भी आपको एकदम क्लियरली इसके ऊपर देख रहा है और उसके ऊपर आपको ये आदमी खड़ा है, आदमी भी आपको दिख रहा है और वो पॉलिश मशीन है वो भी दिख रही है। आप नज़दीक से आपको दिखा दूँ कितना सुंदर दिख रहा है। आप देखिए दोस्तों, बहुत ही धाकड़ हो गया इसका लुक देखे तो इतना शानदार हो जाता है। देखो ये कमाल है शाइनिंग का। तो फिर वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, मैं चाहता हूँ कि वीडियो को भी एंड ही कर दूँ। तो फिर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक व शेयर ज़रूर कर दीजिए और साथ में।